अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel cook with Shauq. आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार, इनफैक्ट बहुत ज़्यादा मज़ेदार और बहुत आसान ये cholay ka salan की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत इजी है इसको बनाना और बेहतरीन इसका टेस्ट होता है। बनाना शुरू करेंगे हम इसको। सबसे पहले मैंने यहाँ पे cholay हैं, तकरीबन एक पाव के करीब हैं, टू फिफ्टी ग्राम्स। इसमें मैं इसको मैंने ओवरनाइट भिगा दिया था। आ, फिर सुबह के टाइम मैंने जब मैं सालन पकाना शुरू कर रही थी तो मैंने इसमें अंदर एक टीस्पून जितना सोडा लगाया है और अच्छी तरह से इसको मिक्स करूँगी हाथों से और इसको छोड़ दूँगी और अपने बाकी सालन पकाने की तैयारी शुरू कर दूँगी। यहाँ पे मैंने ऑयल लिया है half cup. Half cup oil में मैं वन टीस्पून ज़ीरा डाल रही हूँ। ज़ीरा की, की खुशबू आने लग जाती है तो हम इसमें बाकी चीज़ें शामिल करेंगे। यहाँ पे मेरे पास दो प्याज हैं जिसको मैंने स्लाइस किया हुआ है। ज़ीरे की खुशबू आने लगी है। अब मैं इसमें ये प्याज शामिल कर दूंगी और इसको लाइट ब्राउन करूंगी। प्याज जब तक लाइट ब्राउन हो रही है, आपने एक बहुत ज़रूरी काम करना है, वो ये है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को भी प्रेस करना है। अब यहाँ कुछ मसाले हैं जिसमें लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी, गरम मसाला पाउडर और ये अदरक लहसुन का पेस्ट है। इन सब चीज़ों को हमने थोड़े से पानी के साथ एक पेस्ट बना लेना है ताकि जब हम इसे प्याज के साथ शामिल करें तो ये जल ना जाए। प्याज हमारी यहाँ पे ब्राउन हो रही है। प्याज ब्राउन हो रही है। साथ हमारे पास ये दो टमाटर हैं जिसे हमने स्लाइस किया हुआ है। हमने लाइट गोल्डन सा इसको कलर देना है और साथ ही हमने इसमें ये टमाटर जो हमने स्लाइस किए हुए हैं ये शामिल कर देने हैं। और मिक्स करने के बाद हमने ये मसाला जिसका पेस्ट बनाया था ये भी हम इसमें शामिल कर देंगे। सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। नमक मैंने शामिल किया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक शामिल कर सकते हैं। और इसको कवर करके मैं चार से पाँच मिनट के लिए कुक करूँगी ताकि टमाटर बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और मसाला भी जो है वो अच्छे से कुक हो जाए, उसमें कच्चापन बाकी ना रहे। ये देखें जी, चार से पाँच मिनट के बाद टमाटर बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हमने मसाले को और टमाटर को, सारी चीज़ों को अच्छी तरह से भून लेना है। कब तक भूनना है? जब तक ऑयल सरफेस पे नहीं आ जाता। भूनते हुए ही मैं यहाँ पे तीन से चार आप हरी मिर्च, साबुत हरी मिर्च मैं इसमें शामिल कर रही हूँ।
मसाले को और टमाटर को हमने बहुत अच्छी तरह से भून लिया है। अब मैं इसमें chole शामिल कर रही हूँ, जिनको मैंने सोडा लगा के दस से पंद्रह मिनट के लिए रख दिया था। सोडा लगाने से फ़ायदा ये होगा कि chole हमारे बहुत अच्छी तरह से गल जाएंगे, बहुत सॉफ्ट और बहुत जल्दी से गल जाएंगे। वरना अमूमन cholay ka salan में होता इस तरह से है कि जनाब chole जो हैं वो कच्चे रह जाते हैं। अब यहाँ मैं ढाई कप पानी शामिल कर रही हूँ इसमें। इसमें कोई कुकर लगाने की ज़रूरत नहीं है। बीस से पच्चीस मिनट में आपके chole जो हैं वो बेहतरीन गल जाते हैं। अगर पकाते हुए सा, सालन में आपको पानी कम महसूस होता है तो आप दोबारा ठंडा पानी नहीं शामिल करेंगे, बल्कि इसमें थोड़ा सा पानी गर्म करके शामिल करेंगे। पानी शामिल करने के बाद मैंने इसको कवर कर दिया है। एक बॉयल आने तक मैं इसको हाई फ्लेम पे कुक करूँगी। बॉयल आ जाएगा जब पानी में तो मैं इसको फ्लेम स्लो करके तकरीबन पच्चीस मिनट कुक करूँगी। पच्चीस मिनट के बाद जो है देखें जी हमारा मज़ेदार सा सालन बिल्कुल तैयार है। इस पर उसको मैंने गार्निश किया है थोड़े से हरा धनिए के साथ। आप ज़रूर से इसको ट्राई कीजिएगा, बहुत ही इजी सी रेसिपी है और बेहतरीन टेस्ट होता है। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।